दीग भरतपूर परिटन विभाग द्वारा आयोजत ब्रिज महोतसब में पांच मार्च को डीग के जल महलों में रंगीन फब्वारे चलाए जाएंगे इस दोरान ब्रज महोतसब की तैयारियों को लेकर डीगुप जिला कलेक्टर सुमन देवी ने अधिनस्त अधिकारियों के साथ चल महलों का दोरा किया आये इस दोरान सुमन देवी जल महल पहुँचकर फब्वारे चलने वाले पानी के टैंक का भी अवलोकन किया साथ ही समबंधित पुरातत्व विभाग के अधिकारियों से फब्वारे चलने के सिस्टम को समझने की कोशिश की इस दोरान उन्होंने पुरातत्व के अधिकारियों को कहा कि फब्वारे संचालन टैंक की पानी की क्षमता 64,770 घंफिट है इसलिए इसको पूर भरने की कोशिश करे उन्होंने कहा कि टैक को 4 और 5 मार्च को में कभी भी देखने आ सकती हो आई उन्होंने टैंक के लीकेज सहिट टैंक की साफ सफाई के भी अधिकारियों को निर्देश दिये उन्होंने कर्मचारियों से कहा कि इस कारे के प्रती लापरवाही ना बढ़ते अगर लापरवाही बढ़ती गए तो संबंदित कर्मचारी के खिलाफ कड़ी कारेवाही की जाएगी इस दोरान उन्होंने जल महल के प्रतेक पॉइंट पर जाकर तूटे हुए फाउंटेंग को बैस्ट पानी नहीं निकले उन्हें डांट लगा कर बंद करने के निर्देश दिये गंदगी से अटा हुआ तालाब फाउंटेंग के दोरान बीच में आने वाले पेर सफाई व्य व्यवस्था के दोरान उन्होंने सीसी कैमरों की भी जानकारी ली आए इस दोरान उन्होंने जल महलों में ही मीटिंग लेते हुए जलदाय विभाग के सहायक अभ्यंता आलोक शर्मा वर कनिष्ठ अभ्यंता को निर्देश दिये की टैंक भरने के दोरान पानी की पर्याप की व्यवस्था कराएं उपचिला कलेक्टर ने सुमन देवी ने कहा कि ब्रज महोतसभ की सभी व्यवस्थाओं की समीक्षा अगली मीटिंग में की जाएगी अभलोकन के दोरान कार्य पालक मजिस्ट्रेट सोहन सिंग नरू का अधिशासी अधिकारी मनीश शर्मा सहायक विभागी अधिकारी चल रहे थे तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ भारतनी ब्युद्ट्रेट पानी का स्टोडेज होता है उपर अधिकारीं बॉस्ट्रेज की गयी शर्मा एंधिकारी國 Satya